studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पिछले दो टर्म से जैसा कि आपने देखा मोदी सरकार की जो सबसे खास विशेषता रही है वो है उनकी Foreign Policy। भारत की जो Foreign Policy है, लेट मी टेल यू, पिछले 10 साल में काफी बोल्ड तरीके से सामने आई है। मतलब जहां पर हमें स्ट्रिक्ट तरीके से बोलना है, पर्टिकुलर स्टैंड लेना है, वो भारत ने लिया है। स्पेशली आपको याद होगा 2019 में एस जयशंकर साहब को फॉरेन मिनिस्टर बनाया गया और उसके बाद तो काफी कुछ आप सबने देखा है, हमने कई वीडियोस बनाए हैं। लेकिन अब क्वेश्चन यह है कि what about Modi 3.0, क्योंकि मोदी 3.0 में जो तीसरा टर्म है मोदी सरकार का, इसको ज्यादा बेहतर होगा एनडीए की सरकार कहना। हम सबको पता है पूर्ण बहुमत नहीं मिली है, तो यहां पर क्या हो सकता है, भारत का इस समय Foreign Policy कहां पर है, आगे क्या चीजें हम देख सकते हैं, उन सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे और अलग-अलग देशों के ऊपर फोकस करेंगे जो भारत के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, चाहे चाइना हो गया, यूएस हो गया, हमारे नेबर्स हो गए, काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग 2025 के लिए UPSC की तैयारी कर रहे हैं, हमारा जो जीएस फाउंडेशन बैच है वो कल से स्टार्ट हो रहा है। इसके अंदर आप 3 लैंग्वेजेस में कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके तहत आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सभी की तैयारी कराई जाती है और सभी यहाँ पर लाइव क्लासेस होते हैं, पर्सनल मेंटर आपको दिया जाता है, टेस्ट सीरीज होता है, इवन 18 UPSC के जो बुक्स हैं वो आपके घर तक डिलीवर किए जाते हैं। ज्वाइन करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, ताकि आप मैक्सिमम जो discount है वो ले सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली अभी चल क्या रहा है। जैसा कि हम सबको पता है, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी शपथ लेने वाले हैं थर्ड टर्म के लिए। लेकिन यहां पर क्या है कि एनडीए का कोएलिशन ज्यादा मायने रखता है। बीजेपी को 240 सीट्स आई हैं और अगर आप पिछले दो टर्म से देखोगे तो बीजेपी को अकेले पूर्ण बहुमत मिल रहा था, 272 के ऊपर मिल रहा था। लेकिन एनडीए का भी जो नंबर आया है वो भी 300 के आसपास है, which is enough for a majority. और इसी की वजह से अब बोला जा रहा है कि ऐसा कोई बहुत बड़ा बदलाव नहीं होने वाला है। जो पिछले 10 साल में हमने देखा है भारत की विदेश नीति, वैसा ही कुछ आपको अभी भी देखने को मिलेगा। देखिए, वैसे अगर आप देखेंगे तो चाहे भारत में कोई भी सरकार रही हो, चाहे वो उसको मेजॉरिटी हो, कम हो, ज़्यादा हो, लेकिन Foreign Policy एक ऐसा होता है ना, वो कंटिन्यूटी में चलता है। तो यहाँ पर हम देख ही रहे हैं कि जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो भी मोदी हैं और साथ ही साथ यहाँ पर जो, अ, सबसे बड़ी पार्टी है वो भी बीजेपी है। तो ऐसा आपको कोई बड़ा बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। In fact I don't know आप में से कितने लोगों को याद है कि जिस दिन रिजल्ट आया था उसी दिन पीएम मोदी का एक स्पीच था, जिसके तहत उन्होंने ये बोला कि भारतीय वोटर्स ने इमेंस फेथ हमारे ऊपर रखा है और उन्होंने प्रॉमिस किया a new chapter of big decisions, मतलब आगे आने वाले समय में आपको बहुत बड़े-बड़े निर्णय देखने को मिलेंगे, जिसमें से एक सबसे बड़ा यह है, आप सबको पता होगा, सरकार लंबे समय से कहती आ रही है, मोदी साहब कई लंबे समय से कहते आ रहे हैं, भारत दुनिया की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने वाला है 2027 तक। और इसके लिए जरूरी होगा नए-नए इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाना, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। इकोनॉमिक गोल्स और भी कई सारे हैं, जैसे कि भारत को यहां पर ग्लोबल लीडर के तौर पर प्रेजेंट करना। अगर हम स्पेशली पहले, अ, दुनिया के अंदर इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से बात करें तो Bharat third most powerful country बनने जा रहा है इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमी। और इस समय हमारी जो जीडीपी ग्रोथ रेट है that is fastest, around 8% GDP growth rate. और इसमें क्या है कि अंडर मोदी अगर आप देखोगे तो हम 2014 में टेंथ पोजीशन पर थे ओवरऑल जीडीपी के टर्म में, अब हम पहुंच गए इस समय प्रेजेंट में फिफ्थ पोजीशन पर। तो यहां पर दोनों अगर आप देखिए, चाहे ग्लोबल इंडिकेटर्स या फिर लोकल इंडिकेटर्स, ये साफ-साफ दिखता है कि 2027 तक भारत थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा और हमारे ऊपर सिर्फ यूएस और चाइना ही रहेंगे। और कहीं ना कहीं इसी की वजह से आपको थर्ड टर्म में भी ऑल राउंड रिफॉर्म्स देखने को मिल सकता है। स्पेशली आपको याद होगा पीएम मोदी अक्सर आजकल बात करते हैं 2047 की, विकसित भारत की, तो उसके पर्सपेक्टिव से भी जो भी रिफॉर्म्स अपनाने हैं, चाहे हमें फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करना है अलग-अलग देशों के साथ, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना है, अब एनर्जी ट्रांजिशन हो गया, इसके अलावा जो देश की इकोनॉमिक रिजिलियंस है, क्योंकि देखो क्या होता है दुनिया भर में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो होता ही रहेगा, कहीं पर वॉर स्टार्ट हो जाएगी, कहीं पर ऑयल के प्राइसेस बढ़ गए, लेकिन उन सारी चीजों को भारत अपने आप को कैसे बचा सकता है और अपनी इकोनॉमी को कैसे ग्रो कर सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि आप देखिए चाइना जो है लगातार 30 साल तक डबल डिजिट ग्रोथ में रहा है, तो ऐसा तो है नहीं कि 30 साल में कभी कहीं दुनिया में कुछ हुआ नहीं होगा, कुछ ना कुछ होता ही रहता है, स्लो डाउन आता रहता है, कहीं पर इकोनॉमिक इश्यूज आ गए। तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि चाइना ने हार मान ली और चाइना ने कहा कि नहीं ये दुनिया में वहां पर ये इशू चल रहा है तो इसलिए हम ग्रो नहीं कर पा रहे हैं। आपको अपने आप को सिक्योर रखना है और जितना मजबूत कर सकें वो करना है। खैर अब मैं आता हूं रियल Foreign Policy के ऊपर। सबसे पहली जो बात कही जाती है यूएनएससी मेंबरशिप के बारे में। Foreign Policy के फ्रंट में अगर आप देखोगे तो बताया जा रहा है कि जो प्रेजेंट सरकार है मोदी 3.0, वो अभी भी यूएनएससी मेंबरशिप के लिए लगातार एम्फसाइज करती रहेगी कि हमें भी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर परमानेंट मेंबर के तौर पर लिया जाए। खैर काफी मुश्किल है, लेकिन इसके साथ-साथ जो यूनाइटेड नेशंस के अंदर रिफॉर्म्स हैं उसको लेकर भी हम आगे भी यहां से एम्फसाइज करते रहेंगे कि रिफॉर्म्स लाने की जरूरत है। लेकिन हम सबको पता है चाइना, चाइना परमानेंट 5 का मेंबर है, जिसकी वजह से ये होना बहुत मुश्किल है, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टाइप का है। और इसी की वजह से अगर आप देखोगे तो भारत ने क्या रणनीति अपनाई है कि हम अलग-अलग प्रकार के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे छोटे लेवल पर, उसको हम क्रिएट करेंगे। मतलब यूएन का एक बड़ा ऑल्टरनेटिव लाना तो अभी बहुत मुश्किल है, लेकिन उसका एक छोटा-छोटा ऑल्टरनेटिव वो हम ला सकते हैं। और इसी को बोला जा रहा है मिनी लैटरल वंस। मिनी लैटरल का मतलब हो गया कि हमारे बाकी के कुछ देशों के साथ जो कॉमन इंटरेस्ट है, कॉमन गोल है, उनके साथ पार्टनरशिप किया जाए। और इसीलिए आपने देखा होगा क्वाड का फॉर्मेशन हुआ था चाइना को काउंटर करने के लिए, जिसमें भारत, यूनाइटेड स्टेट्स, जापान और ऑस्ट्रेलिया। और यहां पर कई लोग क्वेश्चन कर सकते हैं कि क्वाड अभी बहुत ज्यादा इफेक्टिव दिख नहीं रहा है, लेकिन स्टिल ये एक शुरुआत है और इस तरह के बहुत सारे आपको जो पार्टनरशिप दुनिया भर में भारत के साथ देखने को मिल सकती है। एग्जाम्पल के तौर पर आप देख सकते हैं फ्रांस जो है वो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और भारत के साथ कोलैबोरेट करना चाहता है ताकि वो अपना रोल इंडियन ओशन में बढ़ा सके। इसके अलावा मैं आपको एक और एग्जाम्पल भी देता हूं, कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव, जिसके तहत भारत, श्रीलंका, मालदीव्स और मॉरिशस ये एक साथ आते हैं ताकि अगेन इंडियन ओशन में जो सिक्योरिटी रिलेटेड चीजें हैं उसको फर्दर इंप्रूव किया जा सके। दूसरा एक बड़ा कंसर्न है भारत के लिए, वो है चाइना। देखिए चाइना के रिगार्डिंग अगर आप देखोगे तो भारत कई सारी चीजों के बारे में सोच रहा होगा। यहां पर हमें जरूरत है कि हमारा जो सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें एक बड़ा बदलाव किया जाए। स्पेशली मैं आपको बता दूं कि अगर आप ईस्टर्न वाला सेक्टर देखोगे, मतलब ये जो तिब्बत और चाइना के साथ पूरा बॉर्डर जुड़ा हुआ है, तो ईस्टर्न सेक्टर में स्पेशली यहां पर जब चाइना ने प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश की तो भारत और चाइना के बीच में यहां पर जो टेंशन है, जो एक क्लैश है, वो देखने को मिला था। लेकिन उसके पहले आपको याद होगा 2020 में गलवान वैली वाला इंसिडेंट कोई भूल नहीं सकता है, जिसमें हमारे 20 जवान वीर गति को प्राप्त हुए थे। तो इन सारे चीजों को देखते हुए आगे से, मतलब इस बार के बाद क्या होगा कि जो हमारा बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर है कि हम उसको वहां पर कैसे मजबूत कर पाएंगे, इन्फिल्ट्रेशन कम हो, इस तरह की चीजें काफी जरूरी हो जाती हैं। अभी कुछ दिन पहले ही मैं देख रहा था, यहां पर खबर यह आई कि चाइना ने सिक्किम के पास जो फाइटर जेट्स हैं करीब डेढ़ सौ के आसपास, डेढ़ सौ किलोमीटर दूर हमारे बॉर्डर से फाइटर जेट्स को डिप्लॉय किया है। तो लगातार चाइना इस तरह की हरकतें करता रहेगा, लेकिन हमें अपने आप को मजबूत रखने की आवश्यकता है और भारत इससे सरप्राइज नहीं होगा। इनफैक्ट अगर आप देखोगे अभी जो चुनाव के पहले बीजेपी का मैनिफेस्टो आया था उसमें भी ये बोला गया था कि we pledge to accelerate the development of robust infrastructure along the two countries border. मतलब हमने साफ साफ संकेत दिया, एक तरफ चाइना और दूसरी तरफ पाकिस्तान, वहां पर हम अपना जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो मजबूत करेंगे। तो अगर ये ऐसा होता है तो कहीं ना कहीं हम अपने आप को ज्यादा सिक्योर रख पाएंगे। फिर इसके अलावा चाइना को काउंटर करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, बाकी देशों के साथ कई सारे पार्टनरशिप करेंगे। तो यहां पर जो इंडो पैसिफिक रीजन है पूरा, उसको और ज्यादा बेहतर सिक्योर बनाया जा सके। अभी रिसेंटली आपको याद होगा पीएम मोदी का जो जीत हुआ था उसमें जो लाई चिंगते हैं, that is the president of Taiwan, उन्होंने यहां पर कॉन्ग्रेचुलेट किया पीएम मोदी को और इनको जवाब भी दिया पीएम मोदी ने और कहा thank you for your warm message, I look forward to closer ties. और इससे कहीं ना कहीं चाइना काफी भड़क गया था। तो खैर वो तो चलता रहेगा, लेकिन आपको समझना है कि चाइना के पर्सपेक्टिव से जो भारत की पॉलिसी यहां से होने वाली है वो और ज्यादा आपको एग्रेसिव तरीके से ही देखने को मिलेगी। जहां तक यूएसए का सवाल है, देखिए यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, यहां पर पिछले मोदी जी के दो टर्म में अगर आप देखोगे तो काफी फ्लरिश किया हमारा जो रिलेशन है। स्पेशली मोदी जी के आने के दो साल बाद ही 2016 में अगर आप देखिए तो यूएस ने भारत को as a major defence partner के तौर पर रिकॉग्नाइज किया था। अभी पिछले साल की बात है, जनवरी 2023 में भारत और यूएस के बीच में initiative on critical and emerging technology, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां पर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो पार्टनरशिप है वो हमने पूरा किया था यूएसए के साथ। और इसके अलावा बताया यह जाता है कि भारत और यूएस के बीच के जो रिश्ते हैं, in that sky is the limit, बहुत सारी चीजों में हम कर सकते हैं। और जैसे कि फॉर एग्जांपल स्पेस सेक्टर हो गया, तो यहां पर भी हमने दो, हम दोनों ने मिलकर पार्टनरशिप की है इसरो और नासा के बीच में। ओवरऑल यहां पर पीएम मोदी का जो कमबैक है इस बार का तीसरा जो टर्म है, उसमें आप कह सकते हैं कि अमेरिका में कोई भी प्रेसिडेंट आए, क्योंकि आपको पता है इस बार अमेरिका में भी चुनाव है, तो या तो बाइडन वापस आ सकते हैं या फिर ट्रंप वापस आ सकते हैं। दोनों के साथ ही यहाँ पर हमारे रिश्ते बेहतर ही आपको देखने को मिलेंगे। हाँ, यहाँ पर अगर हम दूसरी तरफ देखें रशिया के साथ, तो रशिया के साथ देखो भारत का जो इंटरेस्ट है, चाहे वो डिफेंस पार्टनरशिप हो, ट्रेड टाइज हो, वो भी हम साथ में मेंटेन करके चलते हैं। लेकिन यहाँ पर कई लोग समझ नहीं पाते हैं। देखो अभी भी कई लोग के मन में क्या है कि देखो रशिया ने भारत की काफ़ी मदद की थी पहले, हमें याद है, तो देखो वो रिलेशंस तो है ही, लेकिन हमें फ्यूचर के पर्सपेक्टिव से देखना है, क्योंकि भा, भारत और चाइना के बीच रिलेशंस बहुत खराब है, हम सबको पता है, लेकिन रशिया और चाइना के रिलेशंस बहुत अच्छे हैं। तो उस नजरिए से हमें यूएस के साथ पार्टनरशिप करना पड़ रहा है, तो ये हमें थोड़ा सा ध्यान में रखने की जरूरत है। फिर इसके अलावा जहां तक सवाल है हमारे इमीडिएट नेबर्स के बारे में, तो देखिए चाहे नेपाल हो, भूटान हो, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव के साथ कुछ इश्यूज चल रहे हैं, लेकिन अभी आपने देखा कि उनको जो पीएम मोदी का शपथ ग्रहण होगा उसमें भी उनको बुलाया गया है, तो चीज़ें नॉर्मलाइज करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन ओवरऑल रिलेशंस काफ़ी अच्छे हैं, एक्सेप्ट पाकिस्तान का आप छोड़ दो, काफ़ी बेहतर आपको देखने को मिलेंगे। इनफैक्ट मैं आपको श्रीलंका का एग्जाम्पल बताता हूं। श्रीलंका में इकोनॉमिक क्राइसिस हुआ था 2022 में, आप सबको याद होगा। श्रीलंका पूरी तरह से चाइना के चपेट में आ चुका था। उस समय भारत ने मदद की थी, करीब 4 बिलियन डॉलर का यहाँ पर इकोनॉमिक पैकेज भारत ने श्रीलंका को दिया था। और कहीं ना कहीं चाइना का जो इन्फ्लुएंस लगातार बढ़ता जा रहा था श्रीलंका पर, उसको हमने हटाने की कोशिश की, क्योंकि आप सोच के देखो श्रीलंका के कितने नज़दीक आ जाता है अगेन भारत जो है। तो इसी की वजह से यहां पर हमें चाइना का जो इन्फ्लुएंस है पूरी तरह खत्म करने की कोशिश की। ऑल्दो आप कह सकते हो कि चाइना समय समय पर आपने देखा होगा अपने शिप को जो है वो लगातार भेजता रहता है, तो वो भारत के लिए थोड़ा डेंजर है। लेकिन स्टिल अभी जो लास्ट टाइम क्या हुआ था आपको याद होगा, श्रीलंका ने मना कर दिया था और उसके बाद चाइना का जो शिप है वो मालदीव्स की तरफ गया था। तो इस तरह की चीज़ें चलती रहती हैं, लेकिन जो हमारी नेबरहुड पॉलिसी है ये काफ़ी मायने रखती है और ये साफ साफ दिखता है कि इस बार भी शपथ ग्रहण में जो हमारे नेबर्स हैं उनको यहाँ पर बुलाया गया है। लेकिन क्वेश्चन तो सवाल खड़ा होता है ना, पाकिस्तान का क्या? देखो बहुत मुश्किल है, पाकिस्तान के साथ जो स्टेटस को अभी मेंटेन है वही लगभग मेंटेन रहेगा, क्योंकि भारत ने तो यहाँ पर साफ साफ कह दिया है कि इस्लामाबाद की जो state sponsored cross border terrorism है, चाहे कश्मीर में हो बाकी जगहों पे हो, इसको हम बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं करेंगे। और जहां तक पाकिस्तान का सवाल है, पाकिस्तान कह रहा है कि हम भारत के साथ अपना टाइज नॉर्मलाइज नहीं करेंगे, और इसका सिंपल कारण यही है कि पाकिस्तान में जो कंट्रोल है वो मिलिट्री के पास है।
ऑल्दो पाकिस्तान में कई बार ये बातें उठकर आती हैं कि भारत के साथ रिलेशंस बेटर किया जाए, लेकिन क्वेश्चन तो यही है ना कि अल्टीमेटली क्या मिलिट्री वहां की चाहती है कि नहीं, और अभी के लिए आंसर है नो, मतलब मिलिट्री बिल्कुल भी नहीं चाहती। इनफैक्ट अगर आप देखोगे तो कई, कई बार रिलेशंस अगर बेटर करने की कोशिश भी होती है, जैसे आपको याद होगा पहले टर्म में मोदी जी के वो नवाज शरीफ से मिलने चले गए थे, उसके बाद क्या हुआ पठानकोट और फिर बाकी की चीजें हमें देखने को मिलती हैं। तो वहां पर क्या करता है पाकिस्तान, जानबूझकर चीजों को, इश्यूज को क्रिएट करने की कोशिश करता है। जो वहां की मिलिट्री है वो भले ही पाकिस्तान के अंदर डिस्टेबलाइज हो जाएगा, इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट करवा देगा, लेकिन भारत के साथ रिश्ते जो है उसको ठीक करना अभी के लिए तो कहीं दूर दूर तक दिख नहीं रहा है। और फाइनली जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट और आखिरी जो चीज है वो है leader of global south. Bharat कहीं ना कहीं ग्लोबल साउथ का लीडर बनना चाहता है और ये साफ हमें देखने को मिलता है। जब मैं ग्लोबल साउथ की बात करता हूं तो अक्सर आपने देखा होगा जो दुनिया भर में सदर्न वाले साइड में कंट्रीज हैं वो अभी डेवलपिंग कंट्रीज हैं, पुअर कंट्रीज हैं। चाहे आप अफ्रीका की बात करिए, लैटिन अमेरिका हो गया, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हो गए, तो यहां पर आप देखोगे तो भारत का काफी ज्यादा तवज्जो है। स्पेशली आपको याद होगा पिछले साल सितंबर में जो जी ट्वेंटी समिट भारत ने सक्सेसफुली कंडक्ट कराया था और उसमें स्पेशली जो अफ्रीकन यूनियन है उसको पार्ट बनाया था जी ट्वेंटी का। तो यहां पर भारत का पूरा फोकस ग्लोबल साउथ में होने वाला है, क्योंकि हमारा जो एंगेजमेंट है साउथ अमेरिकन कंट्रीज के साथ, अफ्रीका के साथ, काफी ज्यादा तेजी से यहां पर बढ़ा है। और यहां पर बेसिकली मैं आपको बोल रहा था ना स्टार्टिंग में यूएनएससी के बारे में, तो वहां पर रिफॉर्म लाना बड़ा मुश्किल है, हम सबको पता है यूनाइटेड नेशन में। तो कहीं ना कहीं यहां पर हम अपने वॉइस को एक साथ बोल सकें, अपने इश्यूज को एक साथ खड़ा कर सकें, तो एक काफी इंपॉर्टेंट चीज हो जाएगी। और भारत का भी जो एक तरह से लीडरशिप है वो आपको देखने को मिलेगा और थर्ड टर्म में मोदी जी के ये आपको फर्दर एनहेंस होते हुए देखने को मिल सकता है। खैर, कंक्लूजन क्या निकलता है? कंक्लूजन में आप ये कह सकते हैं कि प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो तीसरा टर्म है, it is going to maintain the momentum and foreign policy reforms आपको देखने को मिलेंगे। जो हमारे स्ट्रैटेजिक अलायंसेज हैं वो और ज़्यादा मजबूत होंगे, जो यहाँ पर भारत की लीडरशिप है ग्लोबल साउथ में वो और ज़्यादा मजबूती की तरफ बढ़ेगी। इसके साथ साथ national security, regional security, UNSC membership में अपने आप को और ज़्यादा परस्यू करवाना, ग्लोबल पार्टनरशिप करना, ये सब जगह एक इंपॉर्टेंट मुद्दा होने वाला है, एक पाइवटल मोमेंट आप कह सकते हैं अगेन भारत के नजरिए से। तो आई होप कि दोस्तों आपको इस वीडियो के माध्यम से जो मोदी 3.0 की Foreign Policy है वो किस दिशा में जा सकती है उसके बारे में समझ में आया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो मेकोंग गंगा कॉपरेशन बेसिकली ये भारत और कौन से देशों के बीच का पार्टनरशिप है, आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आप 2025 की तैयारी कर रहे हैं UPSC की, तो ये बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं by using the code ANKITLIVE, आपको एक्स्ट्रा discount भी मिल जाएगा। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।